नवश्कार दोस्तो लेटिस्ट अपडेट्स एंड रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब कीजिए एकलबवी स्टूडियो को और बेल आइकन बजाना ना भूलेगे हलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं चानल एकलबवी स्टूडियो तो आज हम बात ही करेंगे शिल्पा शिंदे की बारे में तो शिल्पा शिंदे जो कि आप सबको पता है कि उनको दो साल के लिए बैंड किया गया था अपने कामों से जो वो काभी फ्रेस्टेटर भी दिखी थी अपने बिग बॉस के स्टार्टिंग के शो में और उन्होंने विकास पे काफी जादा खुनस भी निकाले थी अब हम बाते करेंगे कि उनको मिली है बिग बॉस से निकलने के बाद बहुत सारे ओफर्स तो बहुत सारे ओफर्स में उनको मिले हैं दो फिल्म के ओफर्स जिस पे उन्होंने Big Boss Marathi के होस्त के लिए भी उनको उफर दिया गया है अब देखते हैं कि वो इस चीज को साइन करती है या नहीं करती है काफे सारे सीजल में भी उनको उफर मिल रहे हैं बट उन्होंने डाइटली मना कर दिया कि वो टीवी सीरिल नहीं करना चाहती है उन्होंने बोला है कि वो शिल्पा शिंदे क्या है वो बस वही काम करेगी जिसमें उनकी अपनी जो रियल पहचान बनी है वो रियल पहचान ना हटे लाइक वो रियालिटी शोर करना चाहती है वो होस्ट करना इवन उनको बहुत सारे एड के भी आफ़र है जैसे कि वो किचन में हमेशा काफी दिखा कि विग बॉस के घर में वो किचन में काफी देड रहती थी तो वही पर उनको आटे के एड के लिए किचिन के बहुत सारे ऐसे चीज़े हैं जिनके एड के लिए उनको काम मिल रहा है तो देखते हैं कि बिग बोस के घर से निकलने के बास शिल्पा के पास काम की कमी नहीं है और बिग बोस पहले उनको काम से हटा दिया गया था तो बिग बोस लोगों की लाइफ कितनी बदल द यह तो आप शिल्पा शिंदे से पूछे और शिल्पा शिंदे की लाइफ सी यह चीज़े आप सब को भी पता चल रही है तो ऐसी लेटेस अबडेट्स के लिए सब्सक्राइब करते रहिए हमारी चैनल को और देखना ना भूले हमारे वीडियो को so don't forget to subscribe our channel do like comment share and subscribe thank you so much bye take care you झाल